नमस्कार everyone, welcome back, you are watching Gnostic. आज करेंगे पार्ट 123। चलते हैं अपने पहले वर्ड पे। पहला वर्ड है परसुएड। इसका मतलब होता है मनाना किसी को, ठीक है, कन्विंस कर देना। आपने अपनी बात दूसरे के मुंह से मनवा ली, ऐसा। एग्जाम्पल के तौर पे आपने अपने पेरेंट्स से कुछ मांगा और वो पहले नहीं मान रहे थे, फिर आपने उन्हें मनाया, ठीक है। तो antonyms इसके डिसुएड, डिस्करेज, डेटर, डिसुएड, ठीक है, इसको इग्नोर करो। Prevent, hinder, inhibit, restrain, block, demotivated और डिसइनक्लाइन। परटर्ब्ड, ठीक है, चिंतित, ठीक है, उदास है, अपसेट है, एंशियस है, वरिड है, ऐसा। तो antonyms हैं इसके calm, composed, serene, tranquil, peaceful, undisturbed, untroubled, unperturbed, relax, unworried, unflustered और कलेक्टेड। पेटी का मतलब होता है छोटा, ठीक है, ऑफ अ लिटिल इम्पोर्टेंस, ऐसा। Antonyms हैं significant, important, substantial, major, considerable, momentous, crucial, essential, material, significant, weighty और मीनिंगफुल। नेक्स्ट वर्ड है अपना फिनोमिनल। इसका मतलब होता है अद्भुत, ठीक है, रिमार्केबल है, जो ऑर्डिनरी से भी एक्स्ट्रा है, that is extraordinary, exceptional, right. Antonyms हैं इसके ordinary, average, mediocre, unexceptional, unremarkable, common, ठीक है, या commonplace, everyday, normal, routine, standard, typical, usual, mundane, ये सब। फिलोसॉफिकल, इसका मतलब होता है study fundamental nature of knowledge, ठीक है, तो उसे कहते हैं फिलोसॉफिकल। रियलिटी और एग्जिस्टेंस को क्वेश्चन करने वाला है, उस पर टिप्पणी करने वाला। तो antonyms हैं इसके प्रैक्टिकल, प्रैग्मेटिक, ठीक है, unsystematic, non theoretical, non philosophical, non intellectual, non idealistic, non speculative और नॉन, तो ये रिपीट है। आगे चलते हैं। नेक्स्ट वर्ड है अपना पिंच्ड, ठीक है, P I N C H E D, P inch, तो पिंच्ड ऐसा, जो कि चेहरे के तौर पे यूज़ किया है। अगर किसी का चेहरा पतला है, रंग उड़े हुए हैं, तो उस सेंस में यूज्ड अबाउट समबडीज फेस, जो कि पतला है और पेल है, ठीक है, या तो किसी बीमारी से या फिर उसे ठंड लग गई है, ठीक है, या चिंता में, तो रीज़न तो बहुत सारे हो सकते हैं। Antonyms इसके प्लम्प मतलब होता है मोटा, ताज़ा, फुल, राउंडेड, चबी, ठीक है। अगर कोई हेल्दी है, मोटा है, तो बोलते हैं अरे आप बड़े खुश हो आजकल, है ना। तो खुश होना भी एक बड़ी वो वाली बात है कि अरे आपने तो तीर मार लिया, बल्कि ये हमारा नेचुरल स्टेट ऑफ एग्जिस्टेंस होना चाहिए। तो चबी, एम्पल, वेल फेड, ठीक है, हेल्दी लुकिंग, रोजी चिक्ड।
गुलाबी गाल, क्योंकि अगर आप अंदर से खुश हो तो आपको खाना भी लगेगा, ठीक है, तो आप हेल्दी होंगे उस सेंस में। ये ब्लूमिंग, फ्लरिशिंग और हार्टी। अब हार्टी मतलब दिल खुशी ये नहीं है आप फूड जो प्रोसेस्ड फूड है उसे खा रहे हो तब चबी हो रहे हो, that is a reason of concern, ठीक है। आगे चलते हैं। तो पिनेकल मतलब होता है शिखर पे, टॉप पे, राइट। तो Antonyms है नादीर, तो हमने किया था, this is pinnacle, this is zenith, this is nadir, lowest point, ठीक है। तो ये उदास सेंस में भी हो सकता है, और आप टॉप पे हो that means आप बहुत खुश हो, ठीक है। तो ये तो Antonyms इसके nadir, bottom, base, low point, ठीक है, bottom most point, depth, rock bottom, lowest level, trough, ठीक है, और लो वाटर मार्क। पिथी का मतलब होता है जो कि छोटा हो, समराइज हो, ठीक है, कंसाइज हो, या फिर फोर्सफुली एक्सप्रेसिव, ठीक है, संक्षिप्त जो, तो जो कम बोले पर सटीक बोले ऐसा पिथी, ठीक है। तो Antonyms से वर्बोज मतलब बहुत बोलना, long winded, rambling, wordy, prolix, loquacious, garrulous, ठीक है। तो विंडी, सर्कमलोक्वेटरी, डिफ्यूज, लेंदी, तो this is windy, this is pithy. आगे चलते हैं। प्लेसिड का मतलब होता है शांत, लाइक पैसिफिक, ठीक है, प्लेसिड तो पीसफुल, काम। Antonyms इसके turbulent, agitated, tumultuous, stormy, tempestuous, turbulent, violent, rough, disturbed, ठीक है, अनरूली, बॉइस्ट्रस और डिसऑर्डर्ड। प्लेटोनिक का मतलब होता है मैत्रीपूर्ण संबंध, ठीक है, फ्रेंडली रिलेशनशिप। तो ये बिजनेस में भी आप कर सकते हो, ठीक है, और पॉलिटिकल साइंस में भी कर सकते हो, बिटवीन कंट्रीज भी कर सकते हो, दैट मीन्स जियो पॉलिटिक्स इन्वॉल्व होगी इसमें, ठीक है, तो और रिलेशनशिप में भी कर सकते हो। तो ये फ्रेंडली रिलेशनशिप है। तो Antonyms इसके romantic, passionate, amorous, intimate, affectionate, ठीक है, married, spouse, wed, carnal, loving, partner और कपल, ठीक है। तो ये इसके Antonyms हैं। प्लाएबल का मतलब होता है ईजिली बेंड, ठीक है, मैलिएबल है जो डक्टाइल है, और कोई सबमिसिव है that means, या फिर कोई सर्वाइल है, ठीक है। तो कॉन्टेक्स्ट इसके अलग अलग हो सकते हैं। एक तो होता है फ्लेक्सिबल, जो आसानी से फ्लेक्सिबल हो जाए, मुड़ जाए, ठीक है, एज पर सिचुएशन। दूसरा होता है कि उसमें जैसे सर्वेंट्स वो होते हैं, ठीक है, तो आप जो उनको बोलोगे वो करेंगे। Servant in the sense occupation तौर पे नहीं बोल रहा हूँ मैं, मैं मेंटल तौर पे बोल रहा हूँ, ठीक है, जो इनिशिएटिव लेते हैं अपनी लाइफ में, बस सुन के कर लेते हैं ऐसा, तो ईजिली बेंड हो जाते हैं वो लोग, ठीक है, जिन्हें कहते हैं लो विल पावर, ठीक है, सुविधाजनक। तो इसके कॉन्टेक्स्ट अलग अलग हो सकते हैं, I am sure आप रिलेट कर पा रहे हो। तो Antonyms हैं इसके rigid, inflexible, stiff, unbending, unyielding, immovable. देखो इसमें भी दो हैं, अब ये अनबेंडिंग है, दैट मीन्स या तो इसको पता ही क्या कर रहा है, ठीक है, तो सेल्फ मोटिवेटेड है। दूसरा ये ढीठ है, तो दोनों में देखो फर्क है, इसमें भी कॉन्टेक्स्ट इंपॉर्टेंट है। तो अन इन इन इलास्टिक, फर्म, ठीक है, अनअडेप्टेबल, अनयील्डिंग, तो ये अनअकोमोडेटिंग और अनप्लाइंड, राइट। प्लकी का मतलब होता है साहसी, ठीक है, ब्रेव है जो। Antonyms इसके cowardly, timid, fearful, spineless, pusillanimous, faint hearted, craven, gutless, chicken headed, timorous, dastardly और रिकरेंट। नेक्स्ट वर्ड है अपना पॉइज्ड, इसका मतलब होता है स्टेबल, ठीक है, बैलेंस में है जो, स्टेबल है उसे कहते हैं पॉइज्ड, काम, कंपोज, ऐसा संतुलित। तो Antonyms हैं इसके unbalanced, unsteady, unstable, shaky, precarious, wobbling, teetering, tottering, insecure, faltering, unsettled और शेकी, ठीक है। पॉम्पस, शो ऑफ करना या ज़ोर शोर से करना, शानदार तौर पे कोई चीज़ फंक्शन ऑर्गेनाइज करना, तो पॉम्पस जिसमें बहुत सारा पैसा, ठीक है, खर्च हो। तो सेल्फ इम्पोर्टेंस, एरोगेंट, शोई, तो इसमें देखो ये कॉन्टेक्स्ट है डिफरेंट डिफरेंट। अहंकारी भी हो सकता है, वो अपनी पावर दिखा रहा है, ठीक है, तो रूड है दूसरों के लिए, अहंकारी घमंड है अपनी पावर पे, तो अगेन कॉन्टेक्स्ट। तो Antonyms इसके humble, modest, unpretentious, unassuming, meek, self effacing, ठीक है, demure, unostentatious, lowly, simple, unaffected, ठीक है, तो ये प्लेन सिंपल में आ जाएगा। आगे चलते हैं। पॉन्ड्रस का मतलब होता है भारी है जो, ठीक है, अब जो भारी होगा वो धीरे चलेगा, थोड़ा क्लमजी होगा, ठीक है। तो Antonyms इसके light, agile, nimble, swift, graceful, fleet, lithe, dainty, spry, buoyant, feathery और वेटलेस।
अब देखो यहाँ पे जो हैवी है, भारी है, वो इमोशन के सेंस में भी हो सकता है। अगर आप चिंता है, आपको कोई एंग्जाइटी है, ठीक है, तो आप क्या है, आप कोई भी काम धीरे करोगे तो उस सेंस में भी ये मेंटल बर्डन भी है ये। और अगर आप बिल्कुल लाइट हार्टेड हो, बिल्कुल रिलैक्स हो, चिल हो, ठीक है, जैसे कहते हैं पॉइंट मतलब लाइवली, फेदरी, तो आपकी जो इफिशिएंसी है, प्रोडक्टिविटी है, वो बढ़ जाएगी, ठीक है। तभी कहते हैं जो आपको पसंद हो वही ऑक्यूपेशन चूज़ करो, क्योंकि अप्स एंड डाउन्स आएंगे और आपको वो काम पसंद है तो आप उसे अच्छे से कर लोगे, ठीक है। तो आगे चलते हैं। पोरस का मतलब होता है लिक्विड, ठीक है, जिसमें पानी और हवा पास हो सके उसे कहते हैं पोरस। तो Antonyms हैं इनपर्मिएबल। साइंस में आपने पढ़ा होगा एनिमल सेल, प्लांट सेल, ठीक है, तो साइटोप्लाज्म ये सब पढ़ा होगा आपने। तो solid, non porous, impervious, dense, compact, air tight, water tight, imperforate, ठीक है, और इम्पेनेट्रेबल, सील और हर्मेटाइट। आपने एक जाली देखी होगी जब पूड़ियाँ तलते हैं आपके घरों में, या फिर पकौड़े तलते हैं, या फिर कुछ छानते हैं, तो ये एक पलटा सा होता है, इसमें छेद होते हैं, इसको कहते हैं परफोरेटेड स्पून, ठीक है। परफोरेटेड क्यों? क्योंकि इसमें से जो भी आप डालो लिक्विड पास हो जाएगा, ठीक है, तेल भी। तो जैसे आपने हलवाई को देखा होगा कचौड़ी वगैरह कुछ खाते होंगे बाहर, बेड़े कचौड़ी समोसे, ठीक है, तो वो ऐसी बड़ी सी यूज़ करता है, ये छोटी होती है घरों में, वो बड़ी होती है, तो इसे कहते हैं परफोरेटेड स्पून। तो यहाँ पे जो वर्ड लिखा है इम्परफोरेट, that means उसमें कोई छेद नहीं है, वो केवल ऐसा है, नो छेद, ठीक है। आगे चलते हैं। प्री इमिनेंट मतलब प्रमुख है, जो इंपॉर्टेंट है, ठीक है, एसेंशियल है, उसे कहते हैं। तो Antonyms हैं इसके ordinary, mediocre, average, undistinguished, unremarkable, run of the mill, ये आगे आएगा शब्द, ठीक है, run of the mill, commonplace, inferior, exceptional, lowly, common, unusual. तो ये लग तो फ्रेज रहा है बट ये एक वर्ड भी है, ठीक है। आगे चलते हैं एडजेक्टिव एक्चुअल में। तो नेक्स्ट वर्ड है अपना प्रोडिकल। प्रोडिकल का मतलब होता है फिजूल खर्च, तो ये हमने देख रखे हैं। तो Antonyms सब चलते हैं, frugal, thrifty, economical, prudent, sparing, careful, conservative, ठीक है, एब्स्टीमियस, जुडिशियस, टेम्परेट, प्रोविडेंट और पेनी पिंचिंग। प्रोडिजियस का मतलब होता है जो कि है इम्प्रेसिव, ठीक है, साइज में, क्वालिटी में, तो उस सेंस में। तो Antonyms से again ordinary, common, unremarkable, average, mediocre, usual, common, normal, typical, standard, customary, routine.
प्रोफर का मतलब होता है ऑफर, ठीक है, ऑफर आ रहा है प्रोफर में तो ये समझ लो, ठीक है, पेशकश, गिफ्ट हो सकता है, प्रेजेंट हो सकता है, कोई कंडीशन हो सकती है, ठीक है। तो offer, proffer that means offer, आप किसी को कुछ दे रहे हो तो, और यहाँ पे होगा आप किसी से कुछ ले रहे हो। तो Antonyms इसके withdrawal, retract, withhold, refuse, deny, reject, recant, ठीक है। Disavow, rescind, revoke, take back और रिट्रैक्ट। तो ये थे आज के ट्वेंटी वर्ड्स। अब मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।